नमस्कार दोस्तों, study iq में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा वॉशिंगटन डीसी के बारे में। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी, लेकिन ये वॉशिंगटन डीसी उन 50 यूनाइटेड स्टेट्स में शामिल नहीं होता है। डीसी को एक पूर्ण राज्य का दर्जा दिलवाने के लिए एक प्रस्ताव आज यूनाइटेड स्टेट्स की कांग्रेस में रखा गया है और अगर ये पास हो गया तो ये डीसी को 51st स्टेट बना देगा, इक्यावनवां राज्य बन जाएगा यूनाइटेड स्टेट्स का वॉशिंगटन डीसी। लेकिन इसके पास होने के चांसेस बहुत ही कम है। क्यों कम है ये मैं आपको समझाऊंगा इसी लेक्चर के अंदर। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो ट्विटर, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर महिपाल राठौड़ मेरी आईडी है और इसी नाम से आपको मेरा टेलीग्राम चैनल भी मिलेगा जहां पर आप मेरे लेक्चर्स के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। studyIQ UPSC प्रिपरेशन के लिए एक स्मार्ट कोर्स लेकर आया है। इस कोर्स की मदद से आप घर बैठकर आईएएस exam की तैयारी कर सकते हैं और इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं, जस्ट रिकॉर्डेड लेक्चर्स या क्लासेस नहीं है। इसमें आपको पूरा सपोर्ट मिलेगा इस कोर्स में। अगर आप अवेल करते हैं इसको तो आपके पास दो तरीके भी हैं, मोबाइल ऐप के माध्यम से या फिर study I Q dot com website के माध्यम से आप इसे कंप्यूटर पीसी पर भी देख सकते हैं। तो जल्द से जल्द लॉग ऑन कीजिए study I Q dot com पर और कोई भी अगर आपको डाउट है तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। कल यानी कि 27 जनवरी को यूनाइटेड स्टेट्स की कांग्रेस में ये प्रस्ताव लाया गया कि हम डीसी को 51st स्टेट बनाएंगे और ये प्रस्ताव लाने वाले हैं डेमोक्रेटिक पार्टी के सेनेटर्स या फिर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के मेंबर्स। अच्छा, स्टार्टिंग में एक चीज़ बता देता हूँ, यूएस की कांग्रेस में दो हाउस होते हैं। एक होता है अपर हाउस उनका, जिसको हम कहते हैं सेनेट, ओके, इसमें होते हैं 100 मेंबर, हर राज्य से दो दो, तो 50 इंटू टू हंड्रेड। और लोअर हाउस है इनका house of representatives, house of representatives जिसमें 435 सदस्य होते हैं। ओके, तो इतना सा याद रखना, लोअर हाउस है 435, हमारा लोअर हाउस क्या है लोकसभा, और हमारा अपर हाउस क्या है राज्यसभा। वैसे ही यूएस कांग्रेस में 100 सेनेट में है और 435 है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में। ऑलराइट, तो जितने भी राज्य हैं सबको दो सीट मिलती है यहाँ सेनेट में और यहाँ पर मेंबर होते हैं आपकी आबादी के अनुसार। 27 जनवरी को हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और सेनेट के दोनों के डेमोक्रेटिक मेंबर्स ने एक बिल वहां पर टेबल किया है जो डीसी को 51st स्टेट बनाना चाहता है। इसके पीछे मेन जो पावर हाउस है वो खुद हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में डीसी की जो डेमोक्रेटिक वहां पर चुनी हुई उनकी नेता हैं एलेनॉर होम्स नॉर्टन, वो हैं। इनका फोटो मैंने आपको यहां दिखाया था, ये एलेनॉर होम्स नॉर्टन है। ये खुद डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया की नुमाइंद-, नुमाइंदगी करती हैं कहां पर, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में। उनको सेनेट में कोई जगह नहीं मिलती है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया को, तो जो अपर हाउस है वहां पर इनका कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है और लोअर हाउस में भी इनको एक सदस्य दिया जाता है लेकिन वो वोट नहीं कर सकता, आगे आपको समझाऊंगा। लेकिन नॉर्टन ने 200 लोगों को को स्पॉन्सर बना दिया, यानी कि ऑलरेडी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में से इनफैक्ट आज शाम तक ये 210 पहुंच गया था आंकड़ा, तो इनके 210 ऐसे मेंबर्स हैं जो इनको सपोर्ट कर रहे हैं। तो अच्छा खासा सपोर्ट इसे, इन्हें हासिल है, ऑलमोस्ट आधे मेंबर्स इनको डायरेक्टली सपोर्ट कर रहे हैं वोटिंग होने से पहले। तो ये वो बिल है जो इन्होंने टेबल करवाया है और इसको सेनेट में किसने इंट्रोड्यूस किया है, सेनेटर टॉम कार्पर ने। इन्होंने भी कहा है कि मैं एलेनॉर नॉर्टन को पूरी तरह से अपना सपोर्ट देता हूं और हम चाहते हैं कि डीसी को स्टेटहुड मिले।
तो DC Statehood के लिए इन्होंने ये प्रस्ताव अभी रखा है और इसको जो सीनियर डेमोक्रेटिक पार्टी के लीडर्स हैं उनका भी समर्थन मिल रहा है, जैसे Elizabeth Warren, she is one of the most senior democratic leaders, उनका भी पूरा सपोर्ट इनको मिल रहा है। अब DC है क्या और कहां पर है ये समझो। तो ये है संयुक्त राज्य अमेरिका के 48 राज्य। दो राज्य आपको यहां पर नजर नहीं आएंगे, एक अलास्का और एक हवाई। लेकिन इन 50 राज्यों के अलावा एक अलग डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया भी है जो उनका कैपिटल है। अब आप अक्सर ये सुनते होंगे कि अमेरिका का कैपिटल क्या है, वॉशिंगटन डीसी। अब उस डीसी के अंदर वो फुल फॉर्म क्या होता है, डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, क्योंकि वॉशिंगटन सिटी का नाम है और डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया वो डिस्ट्रिक्ट है जो किसी भी 50 राज्य में नहीं आता है। ये केंद्र सरकार द्वारा शासित एक अलग एरिया है, फेडरल डिस्ट्रिक्ट कहते हैं इसे। तो अब पहले जब ये बनाया गया था आज से 200 साल पहले, तब ये डिस्ट्रिक्ट काफ़ी बड़ा था और शहर बहुत छोटा था। लेकिन अब क्या हो चुका है कि अब ये पूरा शहर ही डिस्ट्रिक्ट को ऑक्यूपाई करता है। तो इसीलिए अब वॉशिंगटन कहो डीसी कहो एक ही बात है। लेकिन 200 साल पहले वॉशिंगटन केवल थोड़ा सा छोटा सा एरिया था, बाकी आसपास खेत खलियान थे, लेकिन अब कोई खेत खलियान बचे नहीं है यहाँ पर। ओके, और कुछ एरिया पहले भी इसमें डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया में शामिल थे, जैसे कि ये अलेक्जेंड्रिया शहर जो यहाँ नजर आ रहा है, ये भी पहले डीसी का हिस्सा हुआ करता था। लेकिन इन लोगों ने कहा कि भाई साहब हमें नहीं रहना राष्ट्र के कैपिटल में, हमें तो हमारे पुराने राज्य वर्जीनिया में भेज दो, जहां से अलग करके हमको ये डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया में डाला था। तो इन्होंने कुछ साल बाद अपने आप को फिर से इससे अलग कर लिया। खैर वो कहानी हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, हमें तो बस ये समझना है कि इस वॉशिंगटन शहर के लेजिस्लेटिव पावर्स क्या हैं और क्यों अभी इसको राज्य बनाने की बातें चल रही है। अब मैं आपको इसकी हिस्ट्री के बारे में थोड़ा सा बता देता हूं। तो सन 1776 में 13 ब्रिटिश कॉलोनीज ने मिलकर ये डिसाइड किया कि हमें गुलामी नहीं करनी, हम बनेंगे आज़ाद। तो इन्होंने आज़ादी की घोषणा कर दी। फिर इनकी इंग्लैंड के साथ लड़ाई होती है, इसको मैंने एक अलग सेपरेट वीडियो में पूरा कवर किया हुआ है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। अब इनके पास ये चैलेंज था कि हम कैपिटल किसको बनाएं। तो बहुत समय तक कैपिटल रहा इनका फिलाडेल्फिया। फिलाडेल्फिया शहर काफ़ी समय तक कैपिटल था, लेकिन फिर इनको लगा कि नहीं, कैपिटल किसी भी राज्य में नहीं होना चाहिए। तो इन्होंने मिलकर 1800 में डिसाइड किया कि एक अलग डिस्ट्रिक्ट कार्व आउट करेंगे, उसको बोलेंगे हम डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, कोलंबस के पीछे उसका नाम रखा गया, और ये किसी भी राज्य का हिस्सा नहीं होगा। तो ये 1790 में इन्होंने डिसाइड किया था, शिफ्ट होते होते 1800 हो गया। सन 1800 से डीसी इनका कैपिटल है। तो उस समय इसका एरिया काफी बड़ा था, 100 square mile, 260 square kilometre approximately. और ये तय किया कि यहाँ पर परमानेंटली सरकार रहेगी, क्योंकि जब ये युद्ध चल रहा था, इन, इनकी लड़ाई चल रही थी इंग्लैंड के साथ, उस समय तो कैपिटल कई बार शिफ्ट भी करते रहते थे। ज्यादातर फिलाडेल्फिया था, लेकिन कई बार न्यूयॉर्क जैसी जगहों पर भी कैपिटल काम किया था टेम्परेरीली। ओके, तो इसका इन्होंने नाम रखा डिस्ट्रिक्ट का तो कोलंबस के पीछे, और शहर का नाम रखा जॉर्ज वॉशिंगटन के पीछे, जो पहले यूएस प्रेसिडेंट थे। तो उस समय दो राज्यों से बातचीत करी, मैरीलैंड और वर्जीनिया, दो कॉलोनीज जो थी जो आज़ाद हो गई थी, इनको बोला गया कि भाई साहब आप अपना एरिया थोड़ा थोड़ा दे दीजिए। दोनों ने कहा ओके ले लो, कोई बात नहीं है। तो एक स्क्वायर शेप काटा गया बढ़िया सा, पोटोमैक रिवर इसके बीच में से बह रही है।
और ये बना दिया गया डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। लेकिन होता क्या है, 50 साल बाद में ये वर्जीनिया के जो लोग थे, अलेक्जेंड्रिया शहर यहाँ पर स्थित है, इनका ये कहना था कि हमें यहाँ साथ में नहीं रहना। उसके पीछे मेन रीजन देखो आपको बता देता हूँ, स्लेवरी था। उस समय बातचीत शुरू हो गई थी 1840 में कि स्लेवरी अबॉलिश करनी है। आप जानते ही हैं 1850 में सिविल वॉर हुआ, फिर स्लेवरी अबॉलिश कर दी गई। तो यहाँ के नागरिकों को स्लेवरी चाहिए थी। अलेक्जेंड्रिया अपने आप में स्लेव ट्रेड का एक बहुत बड़ा सेंटर था, तो इन्होंने एक रेफरेंडम करा के अपने आप को नेशनल कैपिटल से अलग होकर फिर से वर्जीनिया में शामिल करवा लिया। एनीवेज, ये हमारे लिए अभी रेलेवेंट नहीं है। तो उस समय शहर छोटा सा एरिया में स्प्रेड था, अब तो पूरा शहर फैल चुका है इस डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया के अंदर। तो अब ये, ये वाला पार्ट आपको नजर आएगा वॉशिंगटन डीसी के रूप में। आज ये कैपिटल कुछ ऐसा नजर आता है। ये बिल्डिंग्स आपने सबने देखी होगी। This is the house of the US Congress. अभी जो बवाल हुआ था 6 तारीख को, वो भी सब यहीं पर हुआ था, तो आई एम श्योर आप इसको जानते ही होंगे। ये इनका फ्लैग है वॉशिंगटन डीसी का। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है, वॉशिंगटन डीसी के नागरिक ये कहते हैं, 7 लाख नागरिक हैं यहाँ पर जो रहते हैं, उनका कहना है कि भाई हमसे छोटे-छोटे जो राज्य हैं जिनकी आबादी हमसे भी कम है, उनको आपने सेनेट में रिप्रेजेंटेशन दे रखा है, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में रिप्रेजेंटेशन दे रखा है, तो हमें क्यों नहीं, हम अपने चुने हुए नुमाइंदे क्यों नहीं भेज सकते यूएस की कांग्रेस में। आप देखिए अप्रोक्सीमेटली अलास्का की भी इनके जितनी ही आबादी है इनको मिला हुआ है रिप्रेजेंटेशन, नॉर्थ डकोटा को मिला हुआ है, वर्मोंट, वायोमिंग, ये तो आबादी में डीसी से भी छोटे हैं, जबकि ये बड़े-बड़े राज्य हैं। वायोमिंग तो बहुत बड़ा राज्य है, वर्मोंट फिर भी इतना बड़ा नहीं है, बट वायोमिंग इज ह्यूज, हालांकि उसकी आबादी कम है। तो इन सभी राज्यों को, मान लो 4 राज्य ऐसे हैं जो अप्रोक्सीमेटली इन्हीं की आबादी के हैं, लेकिन इनको सबको रिप्रेजेंटेशन मिला है सिवाय डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया के। तो डीसी के नागरिक 150 सालों से ये आवाज उठा रहे हैं कि हमारा भी तो यहाँ पर प्रतिनिधित्व होना चाहिए। तो वॉशिंगटन डीसी को 1800 में एनविसाज किया गया था एक टेरिटरी के रूप में, उसको बनाया गया एक फेडरल टेरिटरी, ना कि एक स्टेट, और ना ही इन्हें यह अधिकार दिया गया कि इनका नुमाइंदा यूएस कांग्रेस में बैठेगा, ना ही इन्हें राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालने का अधिकार था। इनको एक सिटी गवर्नमेंट जरूर दे दी गई आर्टिकल 1 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार, और इसमें भी कांग्रेस का काफी हस्तक्षेप था। तो 1802 में कांग्रेस ने इनको इनकी सिटी गवर्नमेंट तो दे दी, मेयर दे दिया गया कि मेयर होगा, लेकिन मेयर अपॉइंट किया जाएगा, मेयर लोग नहीं चुनेंगे, और एक 12 मेंबर की काउंसिल होगी। और ये कौन होंगे, इनको कौन चुनेगा, केवल व्हाइट मेल रेजिडेंट्स जो टैक्स दे रहे हैं उस समय। तो बहुत ही लिमिटेड रिप्रेजेंटेशन था, वो भी केवल सिटी के मामलों में। 1820 में थोड़ा सा इन्होंने इलेक्टोरेट को एक्सपांड किया कि टैक्स पेयर के अलावा जो मेल प्रॉपर्टी ओनर्स हैं उनको भी मेयर चुनने का अधिकार दिया जाएगा। 1878 में थोड़ा सा और इनको अधिकार दिए गए, एक परमानेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट दी गई। कौन सी? लोकल गवर्नमेंट, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन होगा और उसमें 3 सिविलियन कमिश्नर्स होंगे, लेकिन ये अपॉइंट कौन करेगा? केंद्र सरकार, और इनमें, इनमें से एक होगा US army corps of engineer से। तो 100 साल तक कोई खास बदलाव यहाँ पर आया नहीं। लोकल ऑफिशियल्स जो हैं वो केंद्र सरकार के द्वारा अपॉइंट किए जाते थे, फेडरल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते थे। तो एक तरह से टॉप डाउन गवर्नेंस थी। वहां के जो लोकल रेजिडेंट्स हैं उनके पास कोई खास अधिकार थे नहीं, और कोई भी कानून अगर लाना है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया के लिए तो उसको पहले कहां पर पास करवाना पड़ेगा?
यूएस की कांग्रेस में। और कांग्रेस में वहां पर उस प्रस्ताव को लेकर कौन आएगा? एक कमेटी बना दी गई, इनको कमेटी का नाम दे दिया डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया कमेटी। और ये जो कमेटी थी इसमें कौन मेंबर होंगे? वॉशिंगटन डीसी के तो कोई मेंबर ही नहीं है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में या सेनेट में। तो देश के दूसरे हिस्सों से आए हुए सेनेटर्स, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के सदस्य, वो डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया में क्या कानून बनेगा ये तय करते थे। और ये प्रोसेस बहुत स्लो था क्योंकि पहली बात किसी को इंटरेस्ट नहीं होता था कि कोलंबिया के लिए नया कानून बनाना है, और दूसरा कैलिफोर्निया या फिर न्यूयॉर्क से आए हुए सेनेटर्स को क्या पता कि डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया की डिमांड क्या है, यहाँ के लोगों को क्या चाहिए। तो इसीलिए ये कभी भी खुश नहीं रहे यहाँ के लोग। इनका मानना था कि हमारे कानूनों को हमेशा एक बैक फुट पर रखा गया, बैक बर्नर पर रखा गया और कभी इसको सीरियसली लिया नहीं गया। तो कई बार डीसी के लोगों ने कोशिश करी कि हमें प्रतिनिधित्व दिया जाए, हमें राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालने का अधिकार दिया जाए। जब 1950s में सिविल राइट मूवमेंट चल रहा था तब ये जो डिमांड है और ज़्यादा बढ़ गई थी, क्योंकि डीसी में ब्लैक अफ्रीकन अमेरिकन पॉपुलेशन काफ़ी थी। तो उन लोगों ने डिमांड करी कि सिविल राइट्स के साथ साथ हमें यहाँ वोटिंग राइट्स भी तो दो डीसी में जहाँ पर हम रहते हैं। 1961 में जाकर फाइनली इतना सा अधिकार इन्हें दे दिया कि राष्ट्रपति के चुनाव में डीसी के रेजिडेंट्स यानी कि उनके कैपिटल के नागरिक अपने ही राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डाल पाएंगे। ये कब दिया गया? आज़ादी के ऑलमोस्ट 180 साल बाद में ये उनकी आज़ादी थी। 1974 में वॉशिंगटन डीसी को थोड़ा सा और पावर मिला। कैसे? इनका एक सदस्य अब हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में रहेगा, यानी कि आज़ादी के लगभग 200 साल बाद फाइनली अमेरिका ने अपने कैपिटल को अपनी कांग्रेस में जगह दी। लेकिन ये जो इनका नुमाइंदा होगा इसके पास वोट डालने का अधिकार नहीं होगा, तो ये उन 435 मेंबर्स के साथ ना तो वोट डाल सकता है किसी भी कानून पर और ना ही कोई खास पावर उसके पास थे। तो जैसा कल मैंने आपको प्यूर्तो रिको वाले लेक्चर में बताया था ना कि प्यूर्तो रिको का भी एक सदस्य होता है लेकिन उसके पास कोई अधिकार नहीं होते हैं, सेम वैसा ही पावर यहाँ वॉशिंगटन डीसी वाले हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के मेंबर के पास होते हैं। और इसीलिए जो अभी एलेनोर होम्स हैं जो 91 से वॉशिंगटन डीसी को रिप्रेजेंट कर रही हैं, उनके पास कोई वोटिंग पावर नहीं है। 2016 में राष्ट्रपति ओबामा के कार्यकाल के दौरान वॉशिंगटन डीसी में एक रेफरेंडम होता है, वोट डलवाए जाते हैं, लोगों से पूछा जाता है कि क्या आपको पूर्ण राज्य का दर्जा चाहिए। 85% नागरिक कहते हैं कि हाँ, हमें राज्य चाहिए। अमेरिका के रेवोल्यूशनरी वॉर में एक बहुत पॉपुलर नारा था, no taxation without representation. In fact उनके रेवोल्यूशनरी वॉर के शुरू होने के पीछे एक बहुत बड़ा कारण ही यही था कि अमेरिका की कॉलोनीज टैक्स दे रही थी लेकिन उनका कोई प्रतिनिधित्व नहीं था लंदन में पार्लियामेंट में। और ऐसी ही स्थिति वॉशिंगटन डीसी और प्यूर्तो रिको जैसे एरियाज के साथ अभी यूएस में है। प्यूर्तो रिको वाले फिर भी कम से कम फेडरल टैक्स तो नहीं देते, वॉशिंगटन डीसी के नागरिक तो केंद्र सरकार के द्वारा लागू करे गए सभी टैक्सेस भी देते हैं, उनको income tax, federal income tax भी देना पड़ता है। तो फेडरल इनकम टैक्स देने के बावजूद उनके पास वोट देने का अधिकार नहीं है, उनका कोई सदस्य हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में वोट नहीं डाल सकता, सेनेट में कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है। इस बात को पिछले राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भी अच्छी तरह से समझते थे, लेकिन उन्होंने तो इनकी भावनाओं का मजाक उड़ाते हुए अपनी नंबर प्लेट पर लिखवा दिया टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, यानी डीसी के नागरिकों का रोज मजाक उड़ाया जाता था राष्ट्रपति की लिमोजीन द्वारा। उसकी नंबर प्लेट पर लिखा हुआ था कि भाई साहब आपको तो टैक्स देना पड़ेगा और आपका कोई प्रतिनिधित्व नहीं होगा।
अब 2020 में जब ब्लैक लाइव्स मैटर प्रोटेस्ट चले थे उस समय भी ये मुद्दा फिर से चर्चा में आया था, क्योंकि वॉशिंगटन डीसी में पुलिस ने बीएलएम प्रोटेस्टर्स पर काफ़ी जुल्म ढाए थे। उस समय बहुत स्ट्रांग उनके खिलाफ एक्शंस लिया गया था पुलिस के द्वारा। और वॉशिंगटन डीसी में एक बहुत बड़ी आबादी अफ्रीकन अमेरिकन की है, ऑलमोस्ट 46% आबादी वहां पर ब्लैक पॉपुलेशन है। शहर की आबादी लगभग 7 लाख है, ये 6.8 होना चाहिए, 2010 में 6.8 थी, अब 7.2 के आसपास अनुमानित है। उसमें से almost half population is African American. जून 2020 में डेमोक्रेट पार्टी के द्वारा कंट्रोल्ड हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में एक कानून पास हुआ था जिसमें यह कहा गया कि अच्छा हम क्या करते हैं, डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया की बाउंड्री को और छोटा कर देते हैं। तो वो जो उसमें आपको मैंने बताया था शेप, तो इसमें ये डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया में केवल जहां सरकारी ऑफिसेज हैं इतना सा एरिया, केवल इसको डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया रखो, बाकी का जो एरिया है जहां पर प्राइवेट घर बने हुए हैं, ऑफिसेज, बिल्डिंग्स वगैरह हैं, उसको स्टेट में कन्वर्ट कर दिया जाए। केवल जहां कैपिटल, व्हाइट हाउस, ये वाला जो एरिया है इसको डीसी के अंदर वॉशिंगटन डीसी रखा जाए। लेकिन ये प्रस्ताव भी फेल हो गया था। हालांकि इस प्रस्ताव में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात ये थी कि इसका नाम रखा जाता स्लेवरी अबॉलिशनिस्ट के पीछे। फ्रेडरिक डगलस नाम के एक व्यक्ति थे जो स्लेवरी को खत्म करना चाहते थे, उनके नाम के पीछे ये 51st state इसका नाम रखा जाता। लेकिन उस समय जो रिपब्लिक पार्टी के लीडर थे मिच मैकॉनल, उन्होंने ये प्लान पूरा कैंसिल करवा दिया। सेनेट के अंदर इनकी मेजॉरिटी थी रिपब्लिक पार्टी की, तो इन्होंने ये बिल पास नहीं होने दिया। अब कई क्रिटिक्स का कहना है कि लोग वॉशिंगटन डीसी को एक राज्य के रूप में नहीं देखना चाहते, उसके पीछे रेसिज्म भी बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि डीसी की मेजॉरिटी पॉपुलेशन अफ्रीकन अमेरिकन है और प्यूर्तो रिको की भी मेजॉरिटी पॉपुलेशन लतीनो है। तो जो वाइट कांग्रेसमैन है वो नहीं चाहते कि इन दूसरे रेशियल लोगों को रिप्रेजेंटेशन मिले कांग्रेस में। और इसको आप देखिए, कई बार लोग ऐसे भी बताते हैं कि देखिए वायोमिंग की 93% पॉपुलेशन वाइट है, उनको दो सेनेटर्स मिले हुए हैं। वर्मोंट की 94% पॉपुलेशन वाइट है, उन्हें भी दो सेनेटर मिले हुए हैं। डीसी की 45% आबादी ब्लैक है, इसीलिए इनको रिप्रेजेंटेशन नहीं दिया जा रहा है। और डेफिनेटली ये कहीं ना कहीं रीज़न है क्योंकि रिपब्लिकन्स जो हैं वो हमेशा इसको अपोज करते रहे हैं। अब जाते जाते डोनाल्ड ट्रंप वॉशिंगटन डीसी को पूर्ण राज्य का दर्जा देने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण दे गए। 6 जनवरी को जब ट्रंप के समर्थकों ने यूएस कांग्रेस पर हल्ला बोल दिया था, उस समय वहां की पुलिस कुछ नहीं कर पाई थी और डीसी की पुलिस डायरेक्टली फेडरल गवर्नमेंट के अंडर में आती है। तो लोगों ने ये बात कही कि जब बीएलएम प्रोटेस्ट थे तब तो पुलिस ने बहुत सख्ती दिखाई थी, लेकिन जब ये प्रोटेस्टर्स कैपिटल में घुस गए, वहां की संसद में घुस रहे हैं, उस समय पुलिस ने कुछ नहीं किया। तो अगर वहां पर पुलिस होती किसकी, वॉशिंगटन डीसी राज्य की, तो शायद पुलिस कुछ कर पाती। लेकिन क्योंकि पुलिस डायरेक्टली केंद्र सरकार के अधीन है तो राष्ट्रपति के अगेंस्ट जाके तो वो कुछ कर नहीं पाएंगे। ऑब्वियसली वो अनसेड है, वो कहीं पर कह नहीं सकते, आप लिख नहीं सकते, लेकिन वो अंडरस्टूड होता है। तो कुल मिलाकर डीसी के नागरिकों ने कहा कि आज ये लोग घुसे हैं देश भर से आकर कांग्रेस के अंदर, कल ये हमारे घरों में घुस जाएंगे, इनको रोकने के लिए पुलिस कहाँ है, हमारी अपनी पुलिस कहाँ है। और जो केंद्र सरकार की सिक्योरिटी है वो तो यहाँ पर फेल हो गई थी। तो इसीलिए अब ये चाहते हैं कि हमें पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाए। तो अब ये जो बिल है ये हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में तो पास हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इनके पास 435 में से 221 मेजॉरिटी है, 221 है इनके पास, तो बढ़िया मेजॉरिटी है डेमोक्रेट्स के पास, लेकिन सेनेट में ये पास नहीं हो पाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि आपने तो सुना था कि सेनेट में भी डेमोक्रेट्स के पास 50 है और रिपब्लिकन्स के पास भी 50 है, 50-50 है। बात बिल्कुल सही है। और जो सेनेट की लीडर होती हैं वो कौन होती हैं? वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस। तो अगर कोई टाई होता है तो टाई ब्रेकर में कमला हैरिस का वोट, वाइस प्रेसिडेंट का वोट आएगा, तो ये 51 हो जाएंगे और कोई भी जो बिल है वो पास हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है, एक कारण है जिसके लिए, वो है फिलिबस्टर। फिलिबस्टर क्या होता है कि यूएस के कांग्रेस में एक पुरानी परंपरा है, जब भी कोई बिल पास नहीं करवाना होता लोग खड़े होकर भाषण देना शुरू कर देते हैं। जब डिस्कशन होता है बिल पर तो उसमें बहुत लंबी लंबी स्पीच देते हैं। इनफैक्ट कई लोगों ने 24 घंटे तक की स्पीच दी है जब उनको कोई बिल का विरोध करना था। तो जब 24 घंटे तक, 22 घंटे तक ये लोग स्पीच देते हैं तो इसको कहते हैं फिलिबस्टर। और अगर आपको किसी का फिलिबस्टर रोकना है तो 60 वोट की जरूरत होती है, और 60 वोट तो रिपब्लिकन्स के पास भी नहीं है ना डेमोक्रेट के पास है। तो अगर ये फिलिबस्टर रोकना है तो इनको 50 अपने डेमोक्रेट प्लस 10 रिपब्लिकन साथियों की जरूरत होगी, 10 रिपब्लिकन सेनेटर्स के वोट की जरूरत होगी, तब ये फिलिबस्टर को रुकवा सकते हैं। तो इफेक्टिवली आज के समय में यूएस की सेनेट 51 मेजॉरिटी से नहीं चलती है, वहां पर 60 वोट चाहिए, वरना हर लेजिस्लेशन को फिलिबस्टर के साथ रोक लिया जाता है। लेकिन आप सोचोगे कि रिपब्लिकन पार्टी के मेंबर्स को प्रॉब्लम क्या है, बना दो राज्य, सही तो है सारी डिमांड उनकी। प्रॉब्लम यह है कि वॉशिंगटन डीसी 46% अफ्रीकन अमेरिकन है, वहां पर ऐतिहासिक तौर पर हमेशा डेमोक्रेटिक पार्टी ही जीतती है, चाहे वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स वाला हो, मेयर का इलेक्शन हो या फिर राष्ट्रपति के चुनाव हो, हमेशा सारे वोट डेमोक्रेटिक पार्टी को जाते हैं। तो रिपब्लिकन पार्टी जीओपी नहीं चाहेगी कि वो एक ऐसे राज्य, एक ऐसा राज्य बनाए जहां पर डेफिनेटली हमेशा डेमोक्रेट्स जीत कर आने वाले हैं। तो उनको 2 सीट उनकी सेनेट में पक्की हो जाएंगी, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में 3 या 4 सीट उनकी पक्की हो जाएंगी, और मेयर तो उनका बनता ही है डेमोक्रेट्स का वहां पर। तो डीसी ने अभी जो बाइडेन के लिए भी ओवरवेलमिंगली वोट किया था। इनफैक्ट 93% वोटर्स ने वॉशिंगटन डीसी में डेमोक्रेटिक पार्टी को वोट दिया था, डोनाल्ड ट्रंप को यहाँ पर केवल 5% वोट मिले थे। तो डेफिनेटली रिपब्लिकन पार्टी नहीं चाहेगी कि एक ऐसा नया राज्य बने जो हमेशा के लिए डेमोक्रेट्स के पाले में चला जाएगा। लेकिन इस बिल के कारण एक बात अच्छी है, प्यूर्तो रिको जैसे जो टेरिटरीज हैं यूएस की, वो भी अब कह रहे हैं कि हमें भी पूरा स्टेटहुड दो, हमें फुल स्टेटहुड चाहिए, हमारे पास भी कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है। नवंबर 2020 में प्यूर्तो रिको में एक रेफरेंडम भी हुआ था जिसमें 52% लोगों ने कहा था कि हमें पूर्ण राज्य का दर्जा चाहिए। तो इन लोगों का नारा क्या है? एंड टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। तो या तो हमसे टैक्स मत लो या फिर हमें रिप्रेजेंटेशन दे दो। तो ये इसी नारे के साथ इस बिल को पास करवाने की कोशिश चल रही है। Thank you very much for watching this, have a great day.